आप देख रहे हैं के सिंटोल्टिपूर पलपल की खबर 25 सितंबर की सुबह नवागड थानक्षेत्र के आवरिद अमोरा गाउं के बीच नगर सैनिक की लाश खून से लत्पत सड़क पर मिली थी 24 सितंबर की रात नवागड थाने में ग्यूटी के बाद गड़ना हुई और नगर सैनिक रज्जू परसात तिवारी बाइक से आठ बजे अपने गाउं अमोरा जाने के लिए निकला पुलिस ने घटना को रात साधे आठ से दस के बीच का बताया था नगर सैनिक की हत्या की बड़ी वारदात को जल्दी सुलजाने की भी नवागड पुलिस के लिए चुनवते थी इधर पुलिस ने नगर सैनिक की हत्या की गुथी को 48 घंटे में सुलजा लिया है और 6 आरोपियों में एक नगर सैनिक भी है सभी आरोपी एक ही गाउ की हैं लेन देन की वज़ा से हत्या की वर्दात होने का खुला साथ ही आ गया है जो पूरी मोटिव है वो इस तरह से क्लियर हुआ कि जो मितत है उसके द्वारा ब्याज पर ऐसा दिया जाता था और जो मुख्य आरोपी है वो भी एक होंगाट का सैनिक है जो की नवागड थाने में ही पदस था और उसके ओपर करीब दस लाग के आसपास की लेंदारी इसके बही खाते का जो हिसाब जप्ति के आगया है उसमें दिखी है जो पूरा घटना क्रम है वो टावर डंप के माध्यम से उसकी गुथी सुलजी है क्योंकि जो घटना स्थल था वहां पे हमें दो मुबाइल अक्टिव मिले थे उस टाइम में और वो जो मुबाइल थे उसमें पर अक्टिव पाया गया तब इस आरोपी को भी बठाके और कडाई से पूश्टाच की गई तो उन्होंने पूरी बात को सबीका रहा कि इसके हिसाब से करीब डेर दो लाग ही पैसा देना बाकी था जबकि मृतक के द्वारा दस लाग की मांग उससे वापिस की जा रही थ और घटना दिनांग को ये दोनों एक साथ ठाने से गंड़ना के बाद निकले और एक जगा शराब भटी में बैट के शराब पी और उसके बाद जब मृतक अपने घर अमुरा के लिए निकल रहा था तो आरोपी जो मुख्य है उसने अपने बेटे को फोन करके बताया कि य कि अच्छा निकल गया है और घटना स्थल पर पांच इसका इंजार कर रहे थे और वहीं पे इसopian मूटर साइकटल और मूबाइल भी खात्ना स्थल पर राप्त हुआ है यहीं पे हत्या की गई है और चोर दिया है और उसके बाद जो मुख्य अरोपी है जिसने इस पूरी गटना क्रम को रचा, उसने वी घटना स्थल पर पहुँचा और तीन लोग एक और तीन लोग इदूस्री मोटर साइकल से और थे वापस गया हैं सबी मोटर साइकल को भी जब्त कर लिया गया है और बाकि जो जितने भी सबूत हैं उसको हम लोग जब किता है अरोपी टोटल छे हैं और सभी को गिरफ्तार करके आज ही रिमांट को भेजा जा रहा है